नमस्कार दोस्तों, इज्जत एक ऐसी चीज है जो हर बंदा चाहता है कि हमें मिले, हर एक स्टेज पे मिले, हर एक उम्र में मिले और हर जगह मिले। पर कभी हम ये नहीं सोचते कि क्या हम उतनी ही इज्जत किसी और को भी दें हर स्टेज पे और हर एक मुकाम पे और हर एक जगह पे। जहां जहां हम अपनी इज्जत चाहते हैं वहां वहां दूसरे भी तो अपनी इज्जत चाहते होंगे। यहाँ जहां हम अपनी ख्वाहिशें पूरी करना चाहते हैं वहां दूसरे भी अपनी ख्वाहिशें पूरी करना चाहते होंगे। एक सिंपल एग्जाम्पल है जो हम बचपन में देखा करते थे कि जब हमारे घर में एक ही टीवी होता था। आज की डेट में अगर देखें तो हर एक कमरे में एक एक टीवी है, हर एक के पास मोबाइल है। जब हमारे बचपन में होता था तो हम एक टीवी हमारे घर में होता था जिसको हम सारे देखते थे, और कई बार हम भी जिद पे अड़ते थे कि हमें ये कार्टून देखना है, ये मूवी देखनी है या ऐसा सीरियल देखना है जो हमारे पेरेंट्स को उस टाइम पे नहीं देखना होता था। वो चाहते थे कि हम कुछ और देखें। फॉर एग्जाम्पल वो चाहते थे हम न्यूज़ देखें, हम चाहते थे नहीं हम सीरियल देखेंगे, तो हम डिमांड करते थे। उस टाइम पे हमने पेरेंट्स से डिमांड करी, अब हम अपने बच्चों से डिमांड करते हैं कि नहीं मुझे न्यूज़ देखनी है, मुझे ये देखना है। जिस घर में एक ही टीवी है वहां पे भी बच्चे की वही हालत होती है। कभी हमने ये सोचा है जो हमारे पेरेंट्स अब आज की डेट में जो एक जनरेशन और ऊपर बड़े हैं, जो आज ग्रैंड पेरेंट्स बन चुके हैं हमारे बच्चों के, या जो हमारे ग्रैंड पेरेंट्स हैं अगर जिनके भी हैं, उनकी क्या ख्वाहिशें रही हैं या उनकी अभी क्या ख्वाहिशें हैं, जिनको उनकी भी कुछ उम्मीदें होती होंगी ना कि वो भी कुछ देखने चाहते होंगे। तो जितना भी मैंने देखा है वो अक्सर ये देखा है कि आज भी देखा जाए तो घरों में बच्चों की ही चलती है। बच्चों ने कभी ये नहीं सोचा कि हम अपने पेरेंट्स की या ग्रैंड पेरेंट्स की चाहत वाले सीरियल भी लगा के दें। ये एक छोटा सा एग्जाम्पल है सीरियल का, क्योंकि ये अक्सर हर घर में पाया जा सकता है यूज केस। तो हमने ये देखा है कि हम अभी भी अपना ही चलाते हैं, जो भी बंदा वो अपना ही चलाता है। अगर यही हम दूसरों का भी देखना शुरू करें तो उनकी भी ख्वाहिशें पूरी होनी चाहिए, उनके भी कुछ अरमान होंगे कि आज हम ये सीरियल देखें, आज हम भक्ति वाला देखें। अगर मेरे ग्रैंड पेरेंट्स होते तो वो भक्ति देखते, या मेरे पेरेंट्स हैं वो कहते हैं हम चलो भक्ति थोड़ा सा देख लें या थोड़ा स्पिरिचुअल वाला देख लें। तो ऐसे ही हर बंदा अगर सोचे तो एटलीस्ट एक उनको भी हम इज्जत दे सकते हैं जो आज हमारे से जनरेशन ऊपर हैं और उनकी जो स्टेटस है वो ग्रैंड पेरेंट्स में आ गए हैं। अब बच्चों को भी यही सिखाना चाहिए कि कम से कम अपने ग्रैंड पेरेंट्स की, अपने पेरेंट्स की भी ख्वाहिशों का थोड़ा सा ध्यान रखें, और पेरेंट्स को भी सोचना चाहिए कि अपने बच्चों का भी ध्यान रखें और अपने पेरेंट्स का भी ध्यान रखें। मतलब कहने का ये है कि हर एक स्टेज पे अगर हम अपने से नीचे और अपने से ऊपर देख के चलें तो हम उतनी ही इज्जत दे पाएंगे जितनी हम इज्जत लेना चाहते हैं। और वही एक चीज ऐसी है जो हर बंदा आज की डेट में चाहता है कि मुझे भी कुछ इज्जत मिले, और कई लोग तो बोल ही नहीं पाते, और जो बोलते हैं वो कुछ छीन लेते हैं। तो ऐसी एक माहौल बनना चाहिए। और ऐसा होता भी है कई घरों में कि लोग पहले जैसे सपोज खाने की बात होती है, खाना घर में बनता है तो सबसे पहले बड़ों को परोसा जाता है।
कई घरों में पहले बच्चों को सिर पर चढ़ाया जाता है कि नहीं पहले तू खा ले बेटे, फिर हम खा लेंगे। तो एक जो तहजीब वो यही कहती है कि जो बुजुर्ग लोग हैं उनको पहले थोड़ी सी इज्जत दी जाए, ताकि उन्हें भी फील हो कि उनकी भी घर में आज उतनी ही इंपॉर्टेंस है जितनी पहले उनकी हुआ करती थी, जब वो एक स्टेटस, एक लेवल नीचे हुआ करते थे। सपोज वो पहले पेरेंट्स थे या बच्चे थे, तो हमें उतनी ही इज्जत उनको देनी चाहिए, क्योंकि आज के माहौल में जब कंडीशन इतनी ज्यादा वर्स्ट हो रही है कि लोग अपने पेरेंट्स की तरफ ध्यान ही नहीं दे पाते अपने वर्कलोड की वजह से। तो बच्चों को ऐसा सिखाना चाहिए कि एटलीस्ट बच्चे पेरेंट्स के पास या ग्रैंड पेरेंट्स के पास थोड़ा सा अट्रैक्ट हों और उनकी भी इज्जत होनी चाहिए और उनको भी इज्जत मिलनी चाहिए। ये मैंने काफी जगह देखा है कि आज भी ऐसे माहौल हैं जहां पे ग्रैंड पेरेंट्स को बिल्कुल नहीं पूछा जाता, और कई माहौल ऐसे भी हैं जहां पे ग्रैंड पेरेंट्स की उतनी ही इज्जत होती है जितनी पुराने जमाने में हुआ करती थी। तो आज भी मिक्स कल्चर है, ऐसा नहीं कि कुछ होता है या कुछ नहीं होता, दोनों हो भी रहे हैं और नहीं भी हो रहे। हमें ये देखना है कि हमारे परिवार में क्या हो रहा है, वो एक अच्छे तरीके से होना चाहिए जिससे हम अच्छे संस्कार दे सकें अपने बच्चों को और अपनी इज्जत दे सकें हम बड़े लोगों को, या उनकी इज्जत कर सकें, ताकि उन्हें भी खुशी हो कि आज भी उनकी उतनी ही वैल्यू है हम सबके बीच में जितनी पहले उनकी हुआ करती थी। एक विचार है मेरे मन में कि बड़ों को हम कैसे इज्जत दे सकते हैं। एक छोटा सा एग्जाम्पल जैसे टीवी का, खाने का और उनकी ख्वाहिशें पूछने का, जो एक आम तौर पे हर एक घर में पॉसिबल हो सकता है। फिर मिलेंगे आपके साथ एक नए विचार के साथ, और सुनने के लिए धन्यवाद, आपने मेरे को सुना।